नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। जैसे कि आप सभी जानते हैं, अभी 27 जुलाई को ही एग्ज़ाम खत्म हुए सीजीएल प्री 2023 के, और आज यानी 1 अगस्त, मुश्किल से चार दिन बाद ही आंसर की आ गई है, यानी SSC अपने मिशन मोड पे। तो आप में से सभी बच्चे जिन्होंने सीजीएल का प्री दिया है वो जल्दी से अपना स्कोर चेक कर लें। लिंक जो है मैंने डिस्क्रिप्शन में डलवा दिया है, आप उससे चेक कर सकते हैं। ठीक है, अब यहां पर ना दो केस आएंगे, बात को समझना। आगे का क्या सोचा है आपने, ठीक है। आप में से कुछ बच्चे ऐसे होंगे जिनकी कट ऑफ क्लियर हो जाएगी और किसी की कट ऑफ क्लियर नहीं होगी। बहुत सारे बच्चे सोच होंगे सेफ कट ऑफ क्या रह सकती है। मेरा मानना ऐसा है कि 130 से ऊपर नंबर जिसके भी है जनरल कैटेगरी के, वो मेंस की तैयारी करना उन्हें शुरू कर देना चाहिए। ज़्यादा इंतजार नहीं करना चाहिए, क्योंकि लगभग दो से ढाई महीने आपको मिलने वाले हैं। दो महीने लगा लीजिए मैक्सिमम, ठीक है, दो महीने तो नहीं, ढाई महीने मान लो लगभग जो आपको मिलेंगे, ठीक है, जिसके अंदर आपको पूरा मेंस की तैयारी करनी है। पर उन बच्चों का क्या जिनका प्री क्लियर नहीं हुआ, बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जिनका प्री क्लियर नहीं हुआ है, कम स्कोर आ रहा है या उन्हें डाउट है। 130 भी मैंने एक रफ आइडिया बताया कि 130 अगर जनरल कैटेगरी में है तो आप समझो कि मेंस की तैयारी करनी जरूरी है। अगर by chance cut off high भी जाती है तो मेंस की तैयारी ऐसी तैयारी होती है कि वो हर बार काम आती है। ऐसा नहीं है कि आपने इस बार मेंस की तैयारी कर ली तो वो आगे काम नहीं आएगी। जिन बच्चों का प्री क्लियर नहीं भी हुआ है, अगर वो मेंस की तैयारी कर लेते हैं तो वो आगे उनके काम ही आनी है। तो ये मत सोचो कि प्री क्लियर होगा नहीं होगा। आज से ही मेरी अप्रोच ये रहेगी, अगर मैं आपकी जगह होता कि भैया स्कोर जो आया वो तो ठीक है, मैं उसे एनालाइज करता कहाँ कहाँ पॉइंट हमारे वीक रहे, क्या क्या चीज़ हमारी गलत रही, क्या स्पीड की कमी रही, क्या कैलकुलेशन की कमी रही, क्या हमारे वीक पॉइंट्स रहे। उन वीक पॉइंट्स को लिखता जरूर कि यहाँ पर ये चीज़ मेरी बहुत बार गलत हुई है, मॉक टेस्ट में भी गलत होती थी, पेपर में भी गलत हो गई। कुछ क्वेश्चन में आपको एरर भी लगेगा कि भाई SSC की तरफ से आंसर गलत दिया गया है, ठीक है। पर जो भी है स्कोर आपके सामने आ चुका है, आप इसको ही मान के चलिए और पढ़ाई कंटिन्यू करिए, ये बहुत जरूरी है, ठीक है। और आप में से बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जो मेंस की तैयारी करना चाहते हैं, ठीक है, मेंस की अच्छी तैयारी, तैयारी में और अच्छी तैयारी में बहुत फ़र्क होता है। अच्छी प्रिपरेशन करना चाहते हैं। जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं, मैं सीजीएल में पांच बार सिलेक्टेड हूं, तो सीजीएल को मैंने बहुत करीब से देखा है, गले लगा के देखा है, प्री हो मेंस हो, बहुत करीब करीब से देखे हैं, ठीक है। अब नए पैटर्न के अनुसार आपको एग्जाम किस तरीके से निकालना है, इसके लिए मैं आप सबके लिए कल सुबह एक स्ट्रेटेजी लेके आने वाला हूं, जो कि प्रैक्टिकल स्ट्रेटेजी होगी। ये नहीं है कि सुनने में अच्छा लग रहा है या आपको यूट्यूब पे बहुत सारी स्ट्रेटेजी मिल जाती है, आप थक जाते हैं स्ट्रेटेजी देखते देखते। मैं प्रैक्टिकल बात बताऊंगा आपको कि भैया स्कोर करना है ना, मेंस निकालना है, मैं ऐसे प्लान करता, मैं इस हिसाब से प्लानिंग करता, ठीक है। और जो बच्चे हमारे साथ मिलकर तैयारी करना चाहते हैं वो हमारा मेंस बैच ले सकते हैं, जिसमें मैं मैथ और रीजनिंग दोनों ही कवर करा रहा हूँ बहुत अच्छे लेवल की, ठीक है। अगर आपकी इच्छा है, आपको लगता है कि आप मेरे साथ जुड़कर आपकी ज़िंदगी में बदलाव आ सकता है या आप सिलेक्शन ले सकते हैं तो। और एक बात कहूँगा, जिस बच्चों का सिलेक्शन नहीं हुआ है, सिलेक्शन यानी जिनका स्कोर कम आया है, वो घबराना मत मेरे भाई, अगले साल फिर से सीजीएल आने वाला है 2024। इस बार देखो कहाँ तक पहुंच गए आप। <coughs> 80 तक पहुंचे हो, 90 तक पहुंचे हो, 100 तक पहुंचे हो, 110 तक पहुंचे हो, और क्या गलतियां हुई हैं, ठीक है, क्या गलतियां हुई हैं, इन चीजों पे ध्यान रख के आज से ही लग जाओ। उम्मीद ये है कि अगली बार वैकेंसी ज्यादा है, ठीक है, पर मैं ना ऐसा मानता हूं कि अभी भी ना सभी लोगों को मेंस के हिसाब से तैयारी करनी चाहिए, अपनी कमजोरी को जानते हुए, ठीक है, क्योंकि मेंस की तैयारी का मतलब होता है संपूर्ण तैयारी। प्री का क्या है, प्री का क्या है, अगर कट ऑफ कम भी चली गई, मान लेते हैं कि 120 चली गई, ठीक है, मान लेते हैं, तो भी क्या होगा, बहुत सारे बच्चे खुश हो जाएंगे, प्री तो क्लियर कर जाएंगे, पर मेंस में नहीं पहुंच, मेंस में अच्छा स्कोर नहीं कर पाएंगे, क्योंकि उनके पास कोई बहुत बढ़िया प्लानिंग नहीं है। तो कल सुबह ये बहुत तगड़ी प्लानिंग मैं आपके लिए लेके आने वाला हूं, बहुत तगड़ी प्लानिंग मैंने करी है और चारों विषय की करी है, चारों सब्जेक्ट की, कि आपको कहां कहां कितना कितना स्कोर करना चाहिए, किससे डरना चाहिए, किससे नहीं डरना चाहिए, ठीक है। फिलहाल आप अपना स्कोर चेक करिए और कल का इंतजार करिए, कल मैं आपके लिए एक बहुत तगड़ी स्ट्रेटेजी लेके आने वाला हूं। और हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, जिन्होंने मेंस बैच में इनरोलमेंट लिया उन सभी बच्चों का बहुत बहुत शुक्रिया। मेरी कोशिश यही रहेगी कि आखिरी लेवल तक तैयारी आपको कराई जाए, कुछ भी छूट ना पाए, 100% वाली तैयारी हो, ठीक है। तो जिन बच्चों का तुक्के से मेंस प्री निकलेगा वो ये ध्यान रखें कि भाई मेंस जो है ना एक अलग खेल है, ठीक है, आपको 100% के हिसाब से तैयार होना पड़ेगा कुछ विषयों में, तभी आप सिलेक्शन ले पाएंगे। जय हिंद।